नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपसे एक नए तरीके के फ्रॉड के संबंध में चर्चा करने आया हूँ। आमतौर पर लोगों को ये लगता है कि कम पढ़े लिखे लोग या गाँव में रहने वाले लोग ही साइबर फ्रॉड का शिकार होते हैं, लेकिन आज मैं आपसे ऐसे फ्रॉड के संबंध में बात करूँगा जिसमें पढ़े लिखे और वेल educated लोगों को साइबर ठगों ने अपना शिकार बनाया। आज मैं आपसे एक ऐसी केस स्टडी के संबंध में चर्चा करूँगा जिसमें किस तरीके से साइबर ठगों ने डरा धमकाकर और उसको अपने झांसे में लेकर फरियादी से लाखों रुपए की ठगी की। इस केस में साइबर ठगों के संगठित गिरोह द्वारा एक युवती को फ़ोन पर पुलिस और NCB का डर दिखाकर उससे करीबन एक लाख से अधिक रुपए ठग लिए गए। तो इस केस में होता कुछ ऐसा है कि एक सामान्य से दिन में एक युवती अपने घर पर थी जिसे फ़ोन आता है कि मैम, मैं FEDEX कंपनी से बोल रहा हूँ, आपका जो पार्सल था ताइवान जाने के लिए हम उसे ताइवान नहीं भेज सकते हैं, आपका पार्सल की जो बुकिंग थी वो कैंसिल की जाती है क्योंकि आपके पार्सल में इनलीगल सब्सटेंस पाया गया है। FEDEX कंपनी का एम्प्लॉय बनकर जो बात कर रहा था वो एक साइबर ठग था और उसके द्वारा युवती को कहा गया कि आपका जो पार्सल है उसमें एमडीएमए, ड्रग, बहुत सारे पासपोर्ट, क्रेडिट कार्ड्स पाए गए हैं, जिस कारण कस्टम ने आपके पार्सल को सील कर दिया है और अब उसकी जांच के बाद ही हम उसके आगे कार्रवाई की जाएगी और इस केस में आपके ऊपर भी एफआईआर होगी। क्योंकि फ़ोन करने वाले ने युवती का नाम और उसका पता बताया था और एक सामान्य सी घटना ये है कि जब कोई आपका नाम और आपका पता, आपकी जानकारी आपको देता है तो आप उस पर आसानी से विश्वास कर लेते हैं कि युवती द्वारा किसी भी प्रकार का कोई पार्सल नहीं भेजा गया था। ये बात उसके द्वारा बताई भी गई, परंतु सामने वाले व्यक्ति की बातों में आकर उसने ये विश्वास कर लिया कि उसके नाम से कोई पार्सल ताइवान भेजा जा रहा था। और इसके बाद उस एम्प्लॉय द्वारा कहा जाता है कि मैं आपका call crime branch Maharashtra Mumbai को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, आगे की जानकारी ये आपको देंगे। जब उस साइबर ठग द्वारा युवती को झांसे में लेकर उसका कॉल ट्रांसफ़र किया गया तो दूसरे जो व्यक्ति ने बात की उसने अपने आप को मुंबई क्राइम ब्रांच का अधिकारी बताया और उससे कहा कि मैम, आपके पार्सल में ड्रग्स पाया गया था, जिस कारण उस पर एफआईआर हो गई है और आपका पार्सल सील कर दिया गया है, और इस एवज़ में उससे उसकी कुछ डिटेल्स मांगी और इस तरीके से वो युवती को बातों में उलझाते रहे। इसके बाद उसका कॉल एक अदर नंबर पर ट्रांसफ़र किया गया, जिसमें बात करने वाले ने अपने आप को NCB का अधिकारी बताया। चूँकि उन्होंने जो केस है वो ड्रग से संबंधित बताया था, तो युवती को ये भी भरोसा हो गया कि हाँ, NCB वाला कोई अधिकारी उससे बात कर रहा है। इसके बाद उन्होंने उसको स्काइप पर बुलाया। स्काइप पर उन्होंने वीडियो कॉल की। वीडियो कॉल में उन्होंने एक ऐसा सेटअप बना के रखा था जो सामने वाले को यकीन दिला दे कि हाँ, ये लोग जेन्युइन अधिकारी हैं NCB के और जो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं, और जो पार्सल है उसमें उन्होंने वो सब्सटेंस उसको दिखाए भी।
युवती के डर जाने के कारण उसको ज़्यादा सोचने का समय नहीं दिया इन लोगों ने और कहा कि मैम, हमें पता है कि ये आपका नहीं है, लेकिन आपके नाम से भेजा जा रहा था, इसलिए हम आपकी मदद करेंगे। और उनके द्वारा ये भी कहा गया कि हमने आपके खाते की जांच की है, आपके खाते में बहुत टाइम से जो इलीगल ट्रांजैक्शन है वो हो रहा है, बहुत सारी रकम आपके खाते में आती है और उसके बाद आपके खाते से निकल जाती है। बैंक के एम्प्लॉय भी इसमें मिले हुए रहते हैं, इसलिए वो ट्रांजैक्शन आपके खाते में दिखता नहीं है। ये आपकी खाते में ब्लैक मनी को मंगवा रहे हैं और उसको वाइट कर रहे हैं। जब इतना सब हुआ तो युवती घबरा गई और उसने उनके कहे अनुसार एक खाते में अंठानवे हज़ार से अधिक की रकम ट्रांसफ़र कर दी। इसके बाद फिर उन्होंने दोबारा यही प्रक्रिया उससे करने को कहा, लेकिन इस बार युवती को कुछ शक हुआ और उसने फ़ोन कट करके अपना बैंक डिटेल चेक किया तो उसमें अंठानवे हज़ार रुपये कट चुके थे। इसके बाद उसने सीधे जाकर साइबर पुलिस से संपर्क किया और उसके बाद ये पता चला कि ये कोई NCB या मुंबई क्राइम ब्रांच के अधिकारी नहीं, साइबर ठग थे और उससे अंठानवे हज़ार से अधिक की रकम ठग ली गई है। इसके बाद त्वरित कार्रवाई करते हुए उस पैसे को फ्रीज़ कराया गया और युवती के आवेदन पर कार्रवाई की जा रही है। देखिए, साइबर ठग आपको ठगने के लिए दो तरीके की स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करते हैं। उनके पास पहला जो हथियार है वो यह होता है कि वह आपको लालच देते हैं, आपको रिवार्ड पॉइंट्स, आपको कैशबैक का लालच देकर और आपसे बल्क ऑर्डर खरीदी का लालच देकर आपसे पैसे ठगते हैं। और दूसरा जो उनके पास हथियार है वो है डर। वो आपको डर दिखाते हैं कि आप फंस चुके हैं, जैसा कि सेक्सटॉर्शन में होता है, एक्सटॉर्शन के केसों में होता है। ऐसा ही एक नया फ्रॉड है जिसमें वो आपको पुलिस का डर दिखाते हैं और आपको बात भी इस तरीके से करते हैं जैसे कोई POLICEWALA आपसे बात कर रहा हो, और आपको यकीन दिलाने के लिए वो आपको वीडियो कॉल भी करते हैं। आपको इन साइबर ठगों से बचने के लिए कुछ सावधानियां रखनी है। कभी किसी फ़ोन कॉल पर अपनी निजी जानकारी साझा ना करें। किसी के भी कहने पर किसी भी अकाउंट में कोई भी रकम ट्रांसफ़र ना करें। यदि कोई पुलिस अधिकारी, NCB अधिकारी या क्राइम ब्रांच का अधिकारी बनकर आपसे बात करता है तो ऑनलाइन कोई ट्रांजैक्शन या फ़ोन कॉल पर उस पर विश्वास करके उसके कहे अनुसार काम ना करें, क्योंकि कोई भी सरकारी एजेंसी आपको पहले नोटिस देती है, आपसे आपका पक्ष जानती है, उसके बाद ही कार्रवाई करती है। ये लोग ऐसे लोगों को टारगेट करते हैं जो इनकी बातों में आकर डर के कारण इनको हड़बड़ाहट में अपनी रकम सौंप देते हैं। किसी के भी कहने पर अपने मोबाइल में कोई ऐप डाउनलोड ना करें, किसी के भी कहने पर किसी लिंक पर क्लिक ना करें। यदि कोई ऐसी स्थिति आती है तो तत्काल पुलिस से संपर्क करें, अपने नज़दीकी थाने पर जाएं, अपने नज़दीकी साइबर सेल से कनेक्ट करें। और यदि आप साइबर फ्रॉड का शिकार हो गए हैं तो 1930 या cyber crime dot G O V dot in पर तत्काल कंप्लेंट करें और अपने लोकल थाने से संपर्क करें। सतर्क रहें, सुरक्षित रहें, क्योंकि जानकारी ही बचाव है। जय हिंद।